फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी उत्तपम बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी, जो बिल्कुल टूटेगा ही नहीं। ज़्यादातर लोगों की शिकायत होती है कि जब वो उत्तपम बनाते हैं तो उनका उत्तपम टूट जाता है। तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे आपका उत्तपम बिल्कुल नहीं टूटेगा। जैसा आप देख रहे हैं बिल्कुल एकदम प्रॉपर शेप में लास्ट तक बना रहेगा। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल jeera kitchen में। तो चलिए बताते हैं। सबसे पहले आप मेजरमेंट का बहुत ज़्यादा यहाँ ध्यान रखना होता है। तो आप एक कटोरी सेट कर लीजिए, उसी कटोरी से तीन कटोरी आप सूजी ले लीजिए, एक कटोरी दही ले लीजिए और पानी मिलाकर आप आधा घंटे के लिए नमक भी मिला दीजिएगा, रेस्ट पे रख दीजिए। सब्जियों में आप देख रहे हैं शिमला मिर्च है, गाजर है, मिर्च है, प्याज है और टमाटर है। आप यहाँ पर गाजर चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, मैं बारीक कट कर ली हूँ। इन सारी सब्जियों को सूजी और दही के मिक्सर में डाल दूँगी। बहुत ही हेल्दी ये रेसिपी होती है। हफ्ते में दो से तीन बार इसे ज़रूर ट्राई करना चाहिए, ज़रूर बनाना चाहिए, क्योंकि हम लोग हमेशा वही मसाले वाली सब्जियां, मसाले वाली रेसिपियां, तली भुनी चीज़ें खाकर ऊब जाते हैं और ज़्यादा हो जाता है ये सब। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बस यहाँ पर एक कटोरी में बारीक कटोरी हरी धनिया और नमक डाल दी। कंसिस्टेंसी बटर की बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखनी है। तो आप ये देख रहे हैं ना बहुत ज़्यादा पतला रखना है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। ये इतने में ढेर सारा बन जाएगा उत्तपम। तो मैं आधा निकाल कर इसकी कोई दूसरी डिश बनाऊंगी, उसका भी वीडियो बहुत जल्द हमारे चैनल पर आएगा। तो पहले मैं आपको उत्तपम बनाकर दिखा रही हूँ। जब भी मैं उत्तपम बनाती हूँ ना तो मैं पैरेलल दो तवा पे बनाती हूँ। आप कोशिश कीजिएगा कि उत्तपम नॉन स्टिक तवा पे बनाएं ताकि आपका उत्तपम ईजिली निकल आए और टूटे नहीं। तो देखिए, जब तवा गर्म हो जाए तो उस पर तेल की कुछ बूंदें डालिए। अगर आप चाहते हैं तो इतना भी तेल नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पहली बार आप कुछ बूंदें तेल की डाल दीजिए, जितना मैं डाली हूँ लगभग चौथाई चम्मच। उसके बाद आप चाहे तो वो भी स्किप कर दें, बिल्कुल भी ना डालें तेल, तो भी आपका उत्तपम बहुत ही ईजिली निकल आएगा, उसके निकलने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप बिल्कुल zero oil recipe, zero oil suji का uttapam इस्तेमाल खा सकते हो, एंजॉय कर सकते हैं। तो आप ये देखिए, मैं पहले दो तवा पे बना रही हूँ। तो एक पे मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, ढक दी हूँ। दूसरे पे भी मैं आपको फैल, देखिए बहुत पतला नहीं इसके फैलाना होता, थोड़ा मोटा मोटा ही फैलता है। और ढक कर डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पर एक तरफ पकाइए।
तो ये और पलटने का सबसे ये देखिए ये खास ट्रिक होती है, अगर आप चिमटा लगाएंगे ना तो फिर वो टूट जाता है। और आप सीधे इसको प्लेट में पलट लीजिए और जो प्लेट लीजिए ना वो भारी पे, मतलब जैसे होता है ना ऊपर उठा ना रहे, जैसे एकदम चिपटा चिपटा ना ऐसा प्लेट रहेगा तो बहुत ईजिली निकल आएगा। और फिर से आप उसको दूसरी तरफ पकाने के लिए फिर से ऐसे रख दीजिए, फिर ढक दीजिए लगभग डेढ़ मिनट तक। उत्तपम थोड़ा मोटा होता है तो टोटल ढाई से पौने तीन या तीन मिनट उत्तपम पकने में लग जाता है। उत्तपम बनाते समय कभी भी फ्लेम को मीडियम या हाई मत रखिएगा, नहीं ऊपर से तो जल जाएगा, सूजी है अंदर से नहीं पकेगा, फिर खाने में वो टेस्ट नहीं आएगा जो हमें चाहिए होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं सेम कई बनाकर दिखा रही हूँ क्योंकि मैं दो तवा में बना रही हूँ। तो ये देखिए इसको भी सेम ऐसे पलट दी। तो ये देखिए एकदम स्वादिष्ट उत्तपम बनकर रेडी हो गया और ज़रा सा भी नहीं टूटा है। तो इस ट्रिक को आप भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत लोग कहते हैं कि उत्तपम बनाने में तो बिल्कुल नरक हो जाता है क्योंकि टूट जाता है, उसको अगर आप चिमटे से छुएंगे तो टूटेगा। आप ये देखिए, आप ऐसे प्यार से निकाल लीजिए, ज़रा सा भी नहीं टूटेगा, एकदम अच्छे से प्रॉपर शेप में आपका उत्तपम बनकर रेडी हो जाएगा। देखिए उत्तपम आप चाहे टमाटो चटनी या टमाटर धनिया की चटनी के साथ खाएं, लेकिन सबसे ज़्यादा ये कच्चे नारियल और मूंगफली की जो चटनी होती है ना उसके साथ ही अच्छा लगता है। तो जब भी आप बनाइए इस हेल्दी चटनी को भी ज़रूर बनाइए। इसका भी वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर है, मैं एंड स्क्रीन पर दे दूँगी, आप वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से बहुत टेस्टी चटनी मैं बनाना बताऊंगी। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.